Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे यूएई विजिट वीज़ा को लेकर कुछ अपडेट सामने आ रहे हैं जो इस वीडियो के थ्रू आप सबके साथ शेयर करूंगी। आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं कि यूएई विजिट वीज़ा कभी क्लोज होता है, कभी ओपन होता है, किसी नेशनलिटी के लिए क्लोज हो जाता है, कभी आता ही नहीं, अप्रूवल ही नहीं आता है। तो अभी जो रिसेंट आ रहा है, जिनको जिनको यूएई का विजिट वीज़ा लेना है, वन मंथ का, टू मंथ का, या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स को बुलाना है थ्री मंथ्स के विजिट वीज़ा में, तो आप लोग दुबई से ही लीजिए। शारजा का कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि ओपन है, आप लोग ले सकते हैं, लेकिन फिर से शारजा के वीज़े नहीं आ रहे हैं। पिछले पाँच छः दिन दिनों में जितने भी वीज़ा आए थे किसी के अप्रूवल नहीं आ रहे हैं। तो ऐसा है कि होल्ड हो गया है या सिस्टम अपडेट हो रहा है, कुछ तो प्रॉब्लम है। तो शारजा से जितने लोगों ने वीज़ा अप्लाई किया था उनका होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, अप्लाई होगा, लेकिन अभी पूरा होल्ड पे हो गया है, नया वीज़ा हम नहीं अप्लाई कर पा रहे हैं अप्रूवल के लिए, ठीक है। तो ये है, अबू धाबी का भी सेम सिस्टम है, इसलिए अभी अगर आप लोग विजिट वीज़ा लेना चाहते हैं तो आप लोग दुबई से ही लीजिए। यानी कि जो प्लेस ऑफ इशू है, वैसे यूएई विजिट वीज़ा एक ही होता है, आप किसी भी एयरपोर्ट पर आ सकते हैं UAE visit visa. Place of issue आपने देखा होगा विजिट वीज़ा पर लिखा होता है, तो इशू कहाँ से हुआ है आपका वीज़ा, तो प्लेस ऑफ इशू जो है वो दुबई होना चाहिए। यानी कि आपका जो वीज़ा इशू हुआ है वो दुबई की जो अथॉरिटी है वीज़ा की, उनके तरफ से हुआ होना चाहिए, ठीक है। वन मंथ, टू मंथ, जितने भी महीने का वीज़ा आपको चाहिए, multiple entry, single entry, two months, three months, आपको five year multiple entry visa जो है सारी चीज़ें लेनी है, लेकिन दुबई से लेनी है। अच्छा, उसके बाद जो एक्सटेंशन वाला है, कल मैंने जो आपको बताया था कि विजिट वीज़ा का प्राइस बताया था, डॉक्यूमेंट्स बताया था और उसमें एक्सटेंशन का भी बताया था क्या प्राइस है। तो उसमें कुछ क्वेश्चंस आ रहे थे कि विजिट वीज़ा एक्सटेंशन क्या हो रहे हैं इस समय पे। तो जी हाँ, बिल्कुल हो रहे हैं, वन मंथ, टू मंथ्स दोनों हो रहे हैं एक्सटेंशन, लेकिन टू मंथ्स का जो विजिट वीज़ा एक्सटेंशन है वो सिर्फ और सिर्फ बाई एयर हो रहा है। अगर आप वन मंथ का एक्सटेंशन करवाना चाह रहे हैं तो बाई एयर भी हो रहा है किसी नेशनलिटी के लिए, बाई बस भी हो रहा है। लेकिन अगर आप टू मंथ्स का करवाना चाहते हैं तो आपको बाई एयर एग्जिट करना पड़ेगा और फिर से आपको री एंट्री करना होगा। आप अपने होम कंट्री भी जा सकते हैं, नियर बाई कंट्री भी जा सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इस समय पे जो एक्सटेंशंस आ रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा वन मंथ का ही एक्सटेंशन आ रहा है। टू मंथ के एक्सटेंशन में रिजेक्शन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि विजिट वीज़ा आपको सोच समझ के लेना है, किस लिए आ रहे हैं, कितना दिन आपको लग सकता है, कौन से समय पर आ रहे हैं, उस समय पे कितनी छुट्टियां होती हैं। जैसे आप अगर नेक्स्ट मंथ आ रहे हैं यहाँ पे या जून में जून में आ रहे हैं तो वहाँ पे भी ईद की कुछ हॉलीडेज़ होती हैं, लगभग लगभग वन वीक सारी चीज़ें बंद रहेंगी। तो इस हिसाब से आप लोग हिसाब कर सकते हैं विजिट वीज़ा लेते टाइम और आप लोग ले सकते हैं। प्लेस ऑफ इशू आपको दुबई करना है, दूसरा स्टेट आप लोग इस समय पे मत कीजिए, प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं, आपके पैसे जा सकते हैं और समय भी आपका बर्बाद होगा। अगर इमरजेंसी है तो आप लोग एक्सप्रेस वीज़ा एक आता है वो ले सकते हैं। प्राइस थोड़ा डबल के करीब ही होता है, लेकिन वो एक दिन में आपको वीज़ा आ जाता है। वैसे कुछ नेशनलिटीज़ का वीज़ा एक दिन या दो दिन लगता है, किसी का पाँच दिन लगता है, किसी का सात दिन लगता है। तो गाइज़ आई होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी और कल के जो विजिट वीज़ा वाले वीडियो में जितने भी क्वेश्चन थे उसके भी आंसर आपको मिल गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.